Hello, good afternoon everyone. मैं Ekta Goel आप सबका स्वागत करती हूं अपने लाइव में Amul पेज पर। तो आज मैं बनाने वाली हूं हरा भरा कबाब। सर्दियों में इतनी सारी हरी सब्जियां आती हैं और हम लोग हरी सब्जियां खा खा के बोर हो जाते हैं, तो कुछ ना कुछ ट्विस्ट ढूंढते हैं कि कुछ अच्छा बनाया जाए। तो मैं बनाने वाली हूँ चटपटे हरे भरे कबाब, जिसके लिए बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन है हरी सब्जियों को बच्चों को खाने के लिए, जिसमें मटर, पालक सब चीज मैं यूज कर रही हूँ, जो हाई प्रोटीन रेसिपी है, विटामिन से भरपूर है और कैलोरीज में बहुत ही मिनिमम है। तो आइए बनाते हैं हरा भरा कबाब। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे पालक। पालक मैंने हल्का सा ब्लांच कर लिया है सिर्फ 5 मिनट के लिए। इसको मैंने अच्छे से धो के नमक के पानी में 5 मिनट के लिए बॉईल किया है, सिर्फ 5 मिनट। और मैंने ऐसे ही हरी मटर को छील के उबाल लिया है जब तक ये अच्छे से गल ना जाए। यहाँ मैंने लिया है बॉइल्ड पोटैटो, जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है, बिल्कुल मैश्ड है। और ये मैं ले रही हूँ यहाँ चने का आटा बाइंडिंग के लिए। मैं यहाँ कॉर्नफ्लोर का यूज नहीं कर रही हूँ, यहाँ मैं ब्रेड का यूज नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ यूज कर रही हूँ एक हेल्दी ऑप्शन जो है चने का आटा। भुने हुए चने जो मार्केट में मिलते हैं उनका आटा, उनको मैंने पीस लिया है। थोड़ा सा हरा धनिया फ्लेवर के लिए, काजू और पनीर गार्निशिंग के लिए। तो मैं यहाँ पनीर यूज कर रही हूँ Amul का फ्रेश पनीर, और थोड़ा सा मैं यहाँ यूज करूंगी जिंजर और हरी मिर्च। तो यहाँ पे सबसे पहले मुझे करना है इन सबको एक पेस्ट बनाना है, जिसके लिए मैं मिक्सी में डालूंगी हरे मटर, पालक, थोड़ा सा धनिया, हरी मिर्च, थोड़ा सा जीरा, सॉरी अदरक, और मैं इसको 1 मिनट में मिक्सी में पीस लेती हूँ।
थोड़ा सा मैं इसमें ऐड करूंगी पानी, क्योंकि ये ठीक से मैंने इनको अच्छे से ड्रेन कर लिया था, तो इनका जो एक्सेस वाटर था वो सब निकल गया है। तो थोड़ा सा मुझे इसमें पानी ऐड करना पड़ेगा। ये एक पेस्ट रेडी हो गया है। जो हम कबाब बना रहे हैं उसका पेस्ट थोड़ा सा सॉफ्ट ही होता है, क्योंकि यहाँ हम कटलेट नहीं बना रहे हैं, टिक्की नहीं बना रहे हैं कि जो एकदम हार्ड डो हमारे पास हो। एक हमारा जो इसकी बाइंडिंग के लिए होगा, ये एक सॉफ्ट डो ही हमें रेडी करना है, जिससे कि कबाब बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट निकले। 100% वेज कबाब है और हेल्दी तो है ही आपके सामने। तो मैं यहाँ पे ये ले रही हूँ पेस्ट मटर का और पालक का। यहाँ मैं डालूंगी आलू। आलू हमें जितना हमारे पास मटर और पालक का ये ग्रीन वाला पेस्ट है उसका हमें 1/3 यूज करना है, जिससे बस बाइंडिंग अच्छी हो। आप इसमें पनीर का भी मैश करके डाल सकते हैं। और मैं यहाँ पे डालूंगी 2 से 3 चम्मच, जितना हमें बाइंडिंग के लिए जरूरत पड़ेगी उतना मैं डालूंगी चने का आटा। टेस्ट के हिसाब से नमक, हरी मिर्च मैं डाल चुकी हूँ कि वो काफी तेज हरी मिर्च आ रही है आजकल, तो आप एक्स्ट्रा में डालना चाहें तो आप हरी मिर्च के साथ लाल मिर्च का यूज कर सकते हैं। इसका एक अच्छा सा हमें सॉफ्ट डो बनाना है।
इधर मैं थोड़ा गैस भी करके जला रही हूँ जिससे मेरा पैन गर्म हो जाए। आप ब्रेड क्रम्स इसमें यूज कर सकते हैं, आप इसमें कॉर्नफ्लोर का ऑप्शन भी ले सकते हैं। और अगर आपके पास चने का आटा है, चना पीस के, तो वो बेस्ट ऑप्शन है अगर अपनी हेल्दी रेसिपी को हमें हेल्दी रखना है। ये एक डो तैयार हो गया है। मैं इसमें ऐड करूंगी थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला, नमक मैं यूज कर चुकी हूँ। और एक अब इसको एक हाथ में मैं थोड़ी सी ऑयलिंग करके मैं इसके कबाब बना लेती हूँ। तो बहुत हार्ड हमें इस डो को नहीं रखना है। मैं इसको एक बार और आपको बताती हूँ। बिल्कुल सॉफ्ट डो है ये हमारा, और बहुत ही सॉफ्ट हाथ से हमें इसे बनाना है। देखेंगे आप, बिल्कुल सॉफ्ट डो है, लाइक this. तो हमें सॉफ्ट ही रखना है, अदरवाइज हम बनाने जा रहे हैं कबाब और हमारी बन जाएगी टिक्की। तो हमें यहाँ टिक्की नहीं बनानी है। अब मैं यहाँ बनाऊंगी कबाब, तो मैं थोड़े से पनीर को कट कर लेती हूँ छोटे छोटे पीसेस में। आप चाहें तो अपने कबाब को ये अपने तो इन्हें स्टफ्ड भी बना सकते हैं। स्टफ्ड बनाना भी बहुत इजी है, बशर्ते आपका डो बहुत सॉफ्ट होना चाहिए। तो मैं यहाँ करने वाली हूँ पनीर की स्टफिंग।
बहुत हल्के हाथ से हमें ये स्टफिंग करनी है और हमें ये कबाब हमारा एक शेप में आके रेडी हो गया है। अपने हाथ को ऑयलिंग से ग्रीस करें जिससे ये हाथ पे कम से कम चिपके, क्योंकि बहुत सॉफ्ट डो है। आप इसमें स्टफिंग के लिए आप उड़द की दाल, चने की दाल का पेस्ट बना के, मसाला बना के आप वो भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ सिर्फ फ्रेश पनीर की ही स्टफिंग कर रही हूँ। ये मेरे ऑलमोस्ट सारे कबाब रेडी हो गए हैं। ये मैंने पालक 250 ग्राम लिया था और मैंने मटर आधा किलो मटर लिए, जिसको मैंने छील के दाने तैयार किए थे। तो इसका रेशो इतना ही रखना है। आप इसमें चाहें तो आप अनियन का भी यूज कर सकते हैं, गार्लिक का भी यूज कर सकते हैं, बट ये ऑप्शनल है। बहुत हल्के हाथ से ही इसे पेस्ट करना है। और ये मेरे कबाब रेडी हैं। तो मैं आती हूँ हैंड वॉश करके। यहाँ गार्निशिंग करेंगे काजू के साथ। तो यहाँ मैंने काजू लिया है, इसके 4 पीस करने वाली हूँ। आप चाहें तो सिंगल सिंगल भी इन्हें पेस्ट कर सकते हैं।
तो आइए इनको करारा करते हैं, कुरकुरा करते हैं अपने पैन से। ये बहुत हेल्दी रेसिपी है क्योंकि नॉन फ्राइड है, तो अच्छी रेसिपी बनने वाली है। एक बार इसे ट्राई कीजिएगा। यहाँ मैं यूज़ करूँगी ऑयल का, आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो गया है, तो यहाँ मैं बहुत ही हल्के हाथ से इनको कुरकुरे होने तक हमें इन्हें सेकना है। और आप इसके लिए नॉर्मल कोई भी चटनी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैं टमाटो सॉस का और ग्रीन चटनी का यूज़ कर रही हूँ। धनिया पुदीना की चटनी मैंने यहाँ बना के पहले से रखी हुई है। आप देखेंगे कि इसका कलर कितना ओरिजिनल है, कोई इसमें एडिड कलर नहीं है। ओरिजिनल इसमें हेल्दी कलर हमारे पास अवेलेबल हो रहा है आज। तो इतनी कलरफुल रेसिपी है देख के तो आप भी खुश, क्योंकि आपके बच्चे खाएंगे तो या घर में कोई भी मेंबर खाएगा तो उसको हेल्दी फूड मिला, तो ऑलमोस्ट मम्मी तो इसलिए खुश हो जाएंगी और बच्चे इसलिए खुश कि इतनी कलरफुल और इतनी अच्छी रेसिपी उन्हें मिलने वाली है। तो इसे ट्राई कीजिएगा, अपने बच्चों को खिलाइएगा। इनको कुरकुरे होने में 5 to 10 minute का टाइम लगेगा, तो थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा।
इतने हम अपनी प्लेटिंग स्टार्ट कर देते हैं। ये मैंने पलट दी है। यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ धनिया पुदीने की चटनी। थोड़ा सा इसमें डालेंगे पनीर और डेकोरेट करेंगे ग्रीन पत्ती के साथ। आप देखेंगे ये ऑलमोस्ट दोनों तरफ से सिक गए हैं, अच्छा करारा कुरकुरा आ गया है टेक्सचर इनका। तो 2 मिनट से ज़्यादा इनमें और लगने वाला नहीं है। 2 मिनट में मैं इन्हें सर्व कर देती हूँ।
तो ये हमारे कबाब बिल्कुल रेडी हैं। आप देखेंगे कलर, टेक्सचर, ये ऊपर पपड़ी आना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज ये कुरकुरे नहीं रहेंगे। बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट, बाहर से कुरकुरे, ये ही एक अच्छे कबाब की एक पहचान है। तो आइए हमारे कबाब रेडी हैं। आप देखेंगे बिल्कुल रेडी कबाब है। एक बार इन्हें ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। बहुत सिंपल है। मैं इसका एक रिकैप आपको बताती हूँ। मैंने यहाँ पे लिया था बॉईल किया हुआ पालक, जिसको सिर्फ मैंने 5 मिनट के लिए बॉईल किया है। और मैंने यहाँ पे लिए हैं मटर, जिनको मैंने दाना गलने तक उनको उबाल लिया है अच्छे से। और मैंने यहाँ लिए हैं बॉइल्ड पटेटो, जिनको मैंने कद्दूकस किया है। आपको कद्दूकस ही करना है, अदरवाइज उसमें थोड़ा सा लम्स रह जाएगा तो वो हमारे कटलेट को का कलर भी खराब कर सकता है। और मैंने यहाँ लिया है चने का आटा, भुने चने को मैंने पीस के यहाँ आटा यूज किया है। और सबको मैंने मिक्स करके मटर पनीर को मटर को और पालक को मैंने अच्छे से पीस लिया है, जिसमें मैंने हरा धनिया और अदरक और हरी मिर्च का यूज किया है। तब मैंने उसको पीस के एक पेस्ट बनाया। उस पेस्ट के अंदर मैंने बॉइल्ड पटेटो को मिक्स किया है, चने का आटा मिक्स किया है और पनीर की मैंने इसके अंदर स्टफिंग की है। आप देखेंगे इसके अंदर पनीर की स्टफिंग है। आप चाहें दाल की स्टफिंग कर सकते हैं, आप जिस भी चीज की स्टफिंग चाहें उसकी इसमें स्टफिंग का यूज कर सकते हैं। और इनको मैंने तवे पे कुरकुरे होने तक, करारा क्रिस्पी होने तक मैंने इनको फ्राई कर लिया है बहुत थोड़े से ऑयल में। तो आप ये देखिएगा, मेरी एक हेल्दी रेसिपी है जिसमें प्रोटीन, विटामिन्स, कैल्शियम, आयरन से भरपूर है और कैलोरीज इसमें बहुत ही कम है। तो ये एक ऐसी रेसिपी है, आप इसे घर में ट्राई जरूर कीजिएगा। उसके बाद मुझे बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो मैं फिर मिलती हूँ एक बार और आपके साथ फिर नई रेसिपी को लेकर। तब तक के लिए bye bye. Thank you everyone for joining me. Thanks a lot.